ये सरकार कमजोर हो गई, क्या जो पहले जिन्नों का घर उजाड़ा था, ये सरकार मजबूत हो गई, तो इनका भी उजाड़ा देती से, और फिर उस सरकार से क्या उम्मीद करोगे, जिस सरकार ने सबसे अच्छा रिवर्फरंट खराब किया, नाले पर रिवर्फरंट बना नाले पनी मनता है, तो इसलिए ये सरकार कमजोर हो गई, इसलिए फैसा टाल दिया, क्या जो पहले जिन्नों का घर उजाड़ा था, ये सरकार मजबूत होती तो इनका भी उजाड़ देती इस घर, तो किस से फैसा लिया था घरों को हटाने का, कौन लोग थे, क्या मुख्य ने कहा देंगे हम नहीं थे, अधिकारी थे, सरकार खुद फैसा ले रही थी, और फिर उस सरकार से क्या उमीद करोगे, जिस सरकार ने सबसे देश का सबसे अच्छा रिवर्फरंट खराब किया हो, जो को अपती रिवर्फरंट है, वो देश का सबसे अच्छा रिवर्फर फ्रंट बनता है रिवर पर नाले पनी बनता है आप मुझे ये बता हो उस नाले का पानी साफ करने का क्या इंदाम है सरकार का जो नाले में पानी आ रहा है डोमेस्टिक वेस्ट है या अन्न वेस्ट जो आ रहा है उसके अंदर तो वेस्ट को कैसे रोकते ही लोग क्या प्लान नहीं था केवल गरीबों को जाड़ना चाहते थे ही लोग और हो सकता है कि कुछ बिल्डरों से मिले रहे हों ही लोग क्योंकि इधर सब बिल्डर उनी की तरफ चले गए हैं ये कमजोर पड़ गए हैं एक दूसरा जो बाइलेक्शन आप सही कह रहे हैं दो केवल ये फैसला ट अगर आपको प्लान बता देंगे तो ये लाइव हो जाएगा प्लान हमारा अभी जैसा परड़ाम आया उससे बेहतर परड़ाम आएगा कुर्सी की लड़ाई में जनता बहुत परेशान है आप सोचिए ख़वर या रही है कि महला ने अपने उपर जिन्दा आग लगा करके जान दे दी जिन्दा है कि एक्सपर होगी आप सोचिए आप आप लोग ख़व सोचिए कि एक महला अपना नयाय मांगने गई और उसने आदमधा कर दिया और था नहीं मर्स पुलिस वहां थी परसासन क्या कर रहा था वहां पर और इनके विधाएक खुद आरूब लगा रहे हैं और मुख्यमंत्री खुद सबीकार कर रहे हैं तो सबसे करीम हो उनके कि अगर मुकृंती मैसूस करने क्या दलाली ओर रही है तो जो दलाली करने उन पर इंपर कारथी क्या करना है जिस विभाग के बारे में वो आरोब लगा रहे हैं वो विभाग तो सब से करीम हैं उनके अब सदर से आप नी नहीं तो आपको बना देता मेरी रिक्षा है कि आप ही बन जाओ तो आप पक्से अच्छा रखो गया हमारा क्योंकि अंदर की भी बात आप जान रहोगे बाड के अलावा देखिए इसलिए मैंने का ये सरकार कुर्सी के चक्कर में जनता को अपने हाल पे छोड़ दिया कोई कह रहा है कि इतने गाओं हैं बाड की चपेट में 1400 गाओं कोई अख़वार लिख रहा है 900 गाओं हैं बाड की चपेट में सच्चाई कम से कम ये सरकार बताए कि आखिरकार कितने गाओं हैं चपेट में क्या उनकी मदद हो रही है कल सरकार कहे देगी के बाढ़ा आई नहीं क्योंकि बाढ़ का पानी निकल जायागा जब जरुवत थी तो सरकार कहा थी और जब मुख्यमंत्य जी के अपने ग्रह जनपद में बाढ़ हो पूरा गोरत पुर में पानी बाढ़ा था अब दो दिन में बाहर निकल गया तो जब मदद की जरूरत थी तब सरकार कहा थी आपको तो सब दे दे क्योंकि सरकार तो बननी नहीं है अज़ा कोई सरकार बननी है बताओ अगर आपकी इच्छा हो तो हम पूरी दे देंगे जाएं अज़ी आज़सर की खबर का असर हुआ है पन नगर रही नगर में गुंडूर रुका है ये आपका असर तो हुआ होगा लेकि असली असर हुआ है जो सरकार कमजूर हुई एक और सरकार घबरा गई कहीं जो संगर से कहीं बढ़ना जाए समाजबादी लोग लगाता संपर्ग में थे रवीदा जी लगाता संपर्ग में थे पीछे बैठे हुए लोग दोनों संपर्ग में थे और आप तो हीरो निकले ही मुझे सुनने में आ रहा है लेकिन उन्हें ये नहीं पता होगा आज तक को पैकेज गिता मिलता है तो इसलिए ये सरकार कमजोर हो गई इसलिए फैसा टाल दिया क्या जो पहले जिन्नों का घर उजाड़ा था ये सरकार मजबूत होती तो इनका भी उजाड़ देती घर तो किससे फैसा लिया था घरों को हटाने का कौन लोग थे क्या मुख्यंती खुद थे तो अब तो मुख्यंती कह देंगे हम नहीं थे अधिकारी थे सरकार खुद फैसा ले रही थी और फिर उस सरकार से क्या उमीद करोगे जिस सरकार ने सबसे देश का सबसे अच्छा रिवर्फरंट खराब किया हो जो गौप्ती रिवर्फरंट है उस देश का सबसे अच्छा रिवर्फरंट होता तो उससे कोई उमीद करोगे नाले पर रिवर्फरंट बना रहे है रिवर्फरंट बनता है रिवर पर नाले पनी बनता है आप मुझे ये बता हो उस नाले का पानी साफ करने का क्या इंदाम है सरकार का जो नाले में पानी आ रहा है डोमेस्टिक वेस्ट है या अन्न वेस्ट जो आ रहा है उसके अंदर तो वेस्ट को कैसे रोकते ही लोग क्या प्लान था इनका इनके पास कोई प्लान नहीं था केवल गरीबों को जाड़ना चाहते थे ये लोग और हो सकता है कि कुछ बिल्डरों से मिले रहे हों ये लोग क्योंकि इधर सब बिल्डर उनी की तरफ चले गए है कि उन्होंने कराया वही रंग मिटा रहे है करा तो उन्होंने ये सरकार का इफैसला था ये अधिकारी फैसला इतना बड़ा नहीं ले सकते हैं ये सरकार का फैसला था आप इस तरह बात को मत हटाईए सरकार कमजोर पड़ गई इसलिए हो गया उप्चुनाव आ गया घबरा गई कि दस नहार जाए इसने फैस्दा टल गया प्रेस को जादा मिलेगा यो प्रेस को कितना मिलता है कितना बज़ेट है प्रेस का रविदार जी कितना है इतना सच मत मोलो हमारे अगर ये सही है इस अख़वार को बीच-बीच में कम मिला है ये अपना सच मत आ रहे है अब बज़ट पर जब आएगा तब बोलेंगा अभी नहीं ने देखिए ऐसा है बज़ट पर तो केवल एक ही पक्ष है बज़ट का केवल एक पक्ष है कि जब ये देश की सरकार ये कहती है कि फिफ्थ लाज़स एकॉनिवी बनने वाली है और बहुत जल्दी थर्ड लाज़स एकॉनिवी भारत की हो जाएगी उसमें उत्तव पर देश जो अपना सपना देख रहा था कि एक वन टिलियन डॉलर की एकॉनिवी होगी तो उसके लिए दिली सरकार ने क्या सहयोग किया और दिली सरकार ने क्या मदद किया पहली बात कि हमारे उत्तव पर देश के मुख्यमंती जी ये कहते रहे है कि उत्तव पर देश की वन ट्रिलियन डॉलर एकॉनिवी कर देंगे उसमें दिली सरकार किया क्या मदद थी कितना सहयोग किया और फिर जो ग्रोथ रेट चाहिए यूपी को वो 35% की चाहिए तो उस 35% ग्रोथ रेट के लिए क्या मदद किया है दिल्ली सरकार ने और फिर दिल्ली सरकार ये बताए कि पर कैपिटा इंकम क्या है लोगों की अगर फिर लाजिस एकॉनिमी है और थर्ड लाजिस एकॉनिमी बनने वाली है तो प्रति व्यक्ति आए क्या दुनिया के उन देशों के बराबर होगी या होई है के नहीं होई है बस वरना ये सब आकड़े हैं जनताओं को धोगा देने के लिए